क्या आपको फोटो, डोकुमेंट, फाइल, फोल्डर, किताब, एसकेर्ण करना नहीं आता है तो मैं आपको एक ऐसे ही अप्लिकेशन के बारे हैं बताने वाला हूँ जिससे आप बहुत ही असानी से अपने मगाल फोन से ही आप घर बैठे यह सब काम कर सकते हैं, बीना दोकान में जाए, बीना साइबर केफे में जाए, बीना इधोधर भाग दोर किये मैं आपको बहुत इस सिंपल और असान तरीका बताया हूँ जिससे आप इस अप्लिकेशन के हेल्प से आप SD में फोल क्वाल्टी का फीरी में आप जो है स्केन कर सकते हैं, अगर आप यही काम करवाने के लिए दोकान में जाएगा, तो वहाँ पर आपको 10 रुपिया पर स्केनिंग लेता है तो मैं आपको बताऊंगा किस तरीका से आप फिरी में अपने मुबाल फोन से ही SD क्वाल्टी में आपका इसे अपने फाइल, फोल्डर, भूब, फोटो या आपका पास जो भी है जिसको भी आप सकेन करना चाहते हैं बहुत ही आसानी से आप जो है सकेन कर सकते हैं इस सुराज महींचिन या राजा , और मैं य Ал आपसे सेलिज़ करता हूँ कि अभी तक आपने मेरे यूटूब चेनल को सब्सक्राइब को नहीं किये हैं तो उसका notification सबसे पहले आप तक पहुंचेगा तो इस वीडियो में आप यह सिखेंगे किस तरीका से file, folder, photo, document या आप के पास जो भी है जिसको आप scan करना चाहते हैं फिरी में HD quality का बीना दोकान में जाए, बीना cyber के फिमें जाए, बीना इधर उधर भाग दोर किये, बीना पैसा खर्च किये तो आप जो है बहुत ही easy तरीका से वह कर पाएंगे, अभी के time में हर इंसान के पास जो है Android set होता ही है तो आपको क्या करना है एक application डाउनलोड कर लेना है, मैं आपको इस वीडियो में उस application का लिंक दे दूंगा जहां से आप बहुत ही easy तरीका से उस application को डाउनलोड कर लेंगे और बहुत ही असानी से आप घर बैठे, HD quality में फिरी में आप जो है कुछ भी scan कर सकते हैं अगर आप जो है job के लिए जा रहे हैं या आप कोई vacancy निकला है, कोई document अपलोड करना चाहते हैं तो बस आप जो है scan करेंगे वहाँ पर अपलोड कर देंगे online अगर आप phone भारते हैं तो मैं आपको बहुत ही simple और असान तरीका बताया हूँ जिससे आप बहुत easy तरीका से आप कुछ भी scan कर सकते हैं जो भी आपको scan करना है तो इस video को आपको completely last जरूर देखना होगा तभी आप सब कुछ समझ पाएंगे किस तरीका से जो है कुछ भी scan कैसे कर सकते हैं जैसे आप किताब scan करना चाहते हैं photo, file, document, folder कुछ भी तो आप बहुत easy तरीका से scan कर सकते हैं तो इस video का completely चलूर देखेगा तभी आप सब कुछ सीख पाएंगे कैसे scan किया जाता है तो चल इस वीडियो में आपको यह बताऊंगा कि आप किस तरीका से scan का यूज कैसे करेंगे तो क्या करना है आपको प्ले स्टूर से आपको scan scan को डाउनलोड कर लेना है इसका लिंक आपको वीडियो के description पार्ट में मिल जाएगा डाउनलोड करने के बाद क्या करेंगे आप इसको camera scanner पर क्लिक करेंगे इसको आप open कर लेंगे यहां पर कुछ इस तरीका से इसका user interface देखने को मिल जागा यहां permission मांग रहा है आप allow कर देंगे allow करते ही आपके सामने में कुछ इस तरीका से यह option देखने को मिलेगा आप इस तरीका से जो इसको skip करेंगे इसके बाद जो है यहां पर रिजिस्टर नाव पर नीची लिख रखा है यूज नाव तो आप चाहाए तो इसको रिजिस्टर भी कर सकते है या आप इसको direct जो परमिसम मांग रहा है परमिसम के लाव कर देंगे और यहां पर जहां भी आप कुछ भी रख रखे हैं तो इसको यहां पर देख रहे हैं कि यहां पर कुछ समान वगारा है तो इसको जापर scan कर सकते हैं यहां पर यहां पर देख रहे हैं कि यहां पर document है यहां पर ocr जो में चाहिए उसको आप जो है यूज कर सकते हैं इसके लाब यहाँ पर आपको और डेल सरा अप्शन मिल देखिए आपना iCard को भी जो है scan कर सकते हैं यहाँ पर दो आप सना चुका है iCard और passport तो आप जिसको भी स्केर करना चाहते हैं आप आप लिए इसकान कर सकते पासपोर्ट एसकेन कर सकते हैं यहां पर कोच्चन बुक है इस पर किलिक कीजिएगा तो यहां कोच्चन बुक जो है आप एसकेन कर सकते हैं यहां पर वार कोड अगर आपके पास है तो इस तरीका से अपने वार कोड भी एसकेन कर सकते हैं मैं आपको यह बताऊंगा कि आप जो है किससे तरीक से आपके पास कोई डॉक्नमेंट है या आप पहले से कोई photo कोई डॉकुमेंट कोई file कोई फोल्डर आप अपना रख रखेंए में ग्लेरी में तो इसको जो है अपकर से यूज करेंगे तो यहां अपना बना सकते हैं तो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीका से आप कोई भी फोटो या कोई डोकॉमेंट है आपके पास कोई सटीफिकेट है उसको आप कैसे स्कैनिंग करेंगे तो यहां पर देखें लेने इस पर किलिक कीजिएगा और यहां पर देखिए आपको द्वेसर इसके बाद यहां पर आई-डी काड़ है नोट है यहां पर वाट बोड है जिसको भी सकेणिंग करना चाहते हैं आप बहुत यहीं तरीका से कर सकते हैं मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको पास कोई फोटो फोल्डर या कोई से स्कैन करेंगे तो इसके रिए क्या करना ह इस पर क्लिक कर सकते हैं यहां पर कुछ जो है दे रेक्था तो चलेक्ट करता है और यहाँ नीचे इंपृट वाले क्लिक कर दीजगा तो यहां पर जो है आपका यहां पर इंपोर्ट हो जाएगा यहां पर देख रहे हैं कि यहां पर मेनी वाली जो है यहां पर सेलेक्ट कर लिया है अगर आपको कुछ लग रहा है कि इसमें गलत है तो इस तरीका से जो है आप यहां पर कट कर सकते हैं ठीक है आुष्त कर देना है यहां फूर को आपको यहां ब Holmes कर देना जीना नहीं है यहां पर सब्सक्राइव सब्सक्राइब जबादा इसन्दारा धुबेर हो यह और लिए ऑपनास्पन timeframe कर देंगी द्लारी अप्वोर हो इसको आस्च छो जस़ से नि ど perdu का यहां इशो करना है यहां पर कंटीनी yhtरा कर सकते हैं ब्वर दीजिए और facts भी कर सकते हैं तो यहाँ दन वाले पर क्लिक कर दिजिए और यहां से मैं आपको बताऊंगा कि आपको जो है इसको बिलेदी में कैसे अब देख्वाटा ऊपन करता हूं को करें को इसी है यहां करों गाए धले के नीचे जाने के बा utan कल में यहाँ पर देखा तो यहाँ पर देख्वां हुआ है है यौँ आप देख रहे हैं कितना संदार तरीका से इसको जो है स्केनिंग किया है इस तरीका से ग्याज आप किसी को भी फाल फोल्टर को कोई डोकुमेंट हो कोई आपको पास जो है सब्सक्राइब कर सकते हो अगर यही काम करवाने के लिए आप यवाज सैबर के पी मिझा जाएगा तो यही कायम करके आपको देदीडगा स्केन करके आपको बेर देगा यह पिर्ट निकालके देदेगा और आपसे दस रॉप्या ले सब्सक्राइब करके डिए कंड़कर अब यहां पर अपना हिसाब से जो है जो ही चूस करना चाहते हैं इसमें से अपना लो jake a २कर gray mode black को यहाँ चूछ करोंगा मैजिक कलर पर त्पी है इसको आप टूच कर लिजिए में हमें इसको करने के छिर शोलिक किजिए जो है यहां क्वोड कर सकते हैं अप्लोड किसी को मैं हम आप कि यह को देखा दुन हुआ कि यहाँ करना करने का निची आना आने के वादि यहां पर देखिए रहा है यहाँ पर देखें항 यहां पर मैं क्लिक करों गाय यहां पर देखिए किगतना कीषिर इसको scans किया है सब्सक्स बहुत ही तरी का इस दो पर चाहते हैं इस प्रधिक से शरेक्ट शरें and click चीकर चीजा test क्लिक चाहिए पर हो जपता। मैं सब्सक्राइब करें को चाहें यहाँ से पर तरीगा से चाहेंगे यहाँ से जो कामरा पर किले करके आप कर सकते हैं यहाँ पे कीटाब कर नहीं रखू किटाब बूप या पीपीटी या कुछ जो भी करना है ग्रेटिंग कार्ड या डोकॉमेंट तो यहां पर उप्षन आ जाता है आप जो है बहुत ही तरीका से उसको जो है सकते हैं करने के लिए इस रख़ेगा और रखने के बाद यहां जो केमरा वाल उप्षन है इस पर किलिक किजएगा यहां पर देखिए आपको इस तरीका से आप सजा लेंगे इस दोकॉमेंट कोई फाल फोल्ड और इस तरीका से आप सजा लेंगे इसके बाद यहां राट वाले पर किलिक कीजिएगा किलिक करते ही यहां पर देखे कि इसको जो है स्केन कर लिया है यहां पर आपको डेर स्राइब ऑप्षन मिल जाता है आप जिसमें भी रखना चाहते हैं तो यहां पर जो है आप जो है लाइटिंग ब्यूटिफूल यह स्केनिंग किया है तो यहां पर किलिक कीजिएगा किलिक करने के बाद जो यहां पर देखिए डोकॉमेंट सब्सक्राइब हो चुका है यहां से आप कर सकते हैं से कर सकते हैं रेगोनाज कर सकते हैं अपलोड प्रेंट और प्रेंट कर सकते हैं तो यहां पर मैं subscribe to gallery पर click करूँगा यहां पर देखें save to gallery यहां जो है gallery में saya हो चुका है इसके बाद यहां पर YouTube option कीजेगा किलिक करने के बाद यहां पर देखें आप इसको जो PDF में भी बना सकते यहां पर देखें ड्रैव THE बात ब्रभाडेन सब्सक्रांद आपकर सकते हैं इसका रहा प्रेश बार्भडेन सकते हैं इस तरीकां से निकाल सकते हैं इसका अब करोब्लम करते हैं मैं आप को देखाऊंगा और इस यहां चलता हूं पहले जो मैं सेव किया हूं तो मैं गिलरी को ओपन करूंगा ओपन करते ही आपको जो है तो समझाना है तो समझाने के बाद माई फाइल समझाना है दो कुछ बन सकते हैं किसी भी बुक को जो है आपके पास को इसके निग कर रहे हैं या आपके पास कोई सर्टीकेट है उसको इसकनिंग कर रहे है तो बहुत ही इसी तरीका से अप सब कुछ कर सकते हैं मैं इसको दिलिट करके उड़ा देता हूं इस तरिका से सब कुछ कर सकते हैं मैं यह यह विदि घथा कंडर करके हटा देते हैं या आप पहले से शेव करके रखे हुए हैं तो simply जाना है इस तरीका से इंपोर्ट कर लेना है अपने gallery में से यहाँ पर इंपोर्ट कर लेना है इसको cutting setting करके आप जिसमें भी रखना चाहते हैं उसको रखके आप उसको फिर से आप gallery में save कर सकते हैं और यह जो है आप उसको यूज कर सकते हैं सो गाज अब तो आप सिखी लिए होंगे किस तरीका से फाइल, फोल्डर, फोटो, डोकॉमेंट, बुक या कुछ भी जो आप सकेन करना चाहते हैं उसको आप बहुत ही इजी तरीका से सकेन कर लेंगे इस वीडियो में आप ये सिखी लिए होंगे सूर इफ़कि ये वीडियो को काफी पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड के साथ सीर करिए अगर आपके दिल में कोई कनफीजन हो तो कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करके पूस सकते हैं